ओम शंती आज हम सुनेंगे बाबा के 16 जुन 2022 के साकार मधुर महवाक्य आज बाबा ने मुरली के सार में दो बाते बताई एक तो किसी भी देहधारी को याद नहीं करना है अपने को आत्मा समझ एक बाप को याद करना है और दुसरी बात बाबा ने कही कि कोई भी बात में गफलत नहीं करना है क्यूंकि विकर्मों का बोजा पहले से ही सिर पर बहुत भारी है इसलिए विकर्मों से सदा बचे रहना है और उपाई बताया कि सिवाई एक बाप की याद के यह विकर्मों का बोजा कम नहीं हो सकता और आज बाबा ने सेंसिबुल बच्चों की धारना वा निशानी सुनाई कि वह ग्यान के बादल भर कर जाएंगे और जाई वर्षा करेंगे ग्यान की धारना कर फिर दुसरों को कराएंगे पढ़ाई में कभी भी उबासी नहीं लेंगे आज बाबा कहे मीठे बच्चे तुम्हें किसी भी देहधारी के नाम रूप में नहीं फसना है तुम अशरिरी बन बाप को याद करो तो आयू बढ़ेंगी निरोगी बनते जाएंगे आज मुरली में प्रशन है सेंसिबुल बच्चों की मुख्य निशानिया क्या होंगी उत्तर में बाबा ने सेंसिबुल बच्चों की दो निशानिया सुनाई पहली जो sensible होंगे, वह पहले स्वयम में धारना कर फिर दुसरों को कराएंगे, बादल भर जाए वर्शा करेंगे, पढ़ाई के समय उबासे नहीं लेंगे, ब्राम्हनियों पर responsibility हैं, यहां उन्हें ही लेकर आना है, जो refresh होकर जाए फिर वर्शा करें, दुसरी, यहां वही आने चाहिए, जो योग में अच्छी तरह रहकर वायो मंडल को powerful बनाने में मदद करें, विग्न न डाले, यहां आसपास बड़ी शांती रहने चाहिए, कोई भी प्रकार का आवाज न हो, आज मुरली में गीत हैं, ओम नमस्शिवाई, पितुमात सहायक स स्वामी सखा, तुम ही जग के रखवाले हो, सारी मुरली से धारना के लिए सार हैं, पहला, शरीर से डिटाच हो, स्वधरम में स्थित रहने का अभ्यास करना हैं, जितना हो सके, Most Beloved बाप को याद करना हैं, मुह की रग सब तरफ से निकाल देनी हैं, दुसरा, पढ़ाई पर पूरा ध्यान देना हैं, अपने उपर आपे ही कृपा वा अशिर्वाद करनी हैं, बुद्धियोग हद से तोड, बेहद से जोड़ना हैं, बाप का बन कर बाप पर पूरा-पूरा बली चड़ना हैं, आज बाबा ने वर्दान दिया, सत बाप के संग द्वारा, कमजोर योको समाप्त करने वाले सहज योगी सहज ग्यानी भव, सत बाप के संग द्वारा, कमजोर योको समाप्त करने वाले सहज योगी सहज ग्यानी भव, स्वश्टिकरण हैं, कोई भी कमजोरी तब आती हैं, जब सत के संग से किनारा हो जाता हैं, और दुसरा संग लग जाता ह इसलिए भक्ति में कहते हैं सदा सत संग में रहो सत संग अर्थात सत बाप के संग में रहना आप सब के लिए सत बाप का संग अति सहज हैं क्योंकि समीप का संबंध हैं तो सदा सत संग में रहे कमजोर योको समाप्त करने वाले सहज योगी सहज ग्यानी बनो आज का स्लोगन है, सदा संपन रहना है, तो प्रशन सा सुनने की इच्छा का त्याग करदो. सदा प्रसन रहना हैं, तो प्रशन सा सुनने की इच्छा का त्याग कर दो अच्छा, मीठे मीठे सिकिलधे बच्चो प्रती, मात पिता, बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग रुहानी बाप की रुहानी बच्चो को नमस्ते हम रुहानी बच्चों की रुहानी मात पिता बाप दादा को भी याद यार गुड मॉर्नी और नमस्ते अच्छा उम शंती